Hello and welcome back to my YouTube channel दोस्तों। जितने भी स्टूडेंट हैं सीटेट के, बहुत बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए। आप लोगों का ओएमआर सीट जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से फाइनली जारी किया जाएगा। चलिए हम देख लेते हैं, यानी कि आप लोग खुद से अपना जो है वो रिजल्ट फिर से रीचेक कर सकते हैं दोबारा से। यानी कि ओएमआर सीट जो आपने एग्ज़ाम दिया है वो फाइनली फिर से यहाँ पे आ जाएगा और लाइव जो आपका सही में जो आपने क्वेश्चन सॉल्व किया है, यानी कि पूरा जो आपका आंसर सीट था, ठीक है, वो लाइव आप देख सकते हैं। कुछ दिन पहले, एक दिन पहले बीपीएससी का भी ओएमआर सीट जो है वो जारी किया गया है, आप लोग को पता है और आप लोगों ने देखा भी है अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके। उसी तरीके से गवर्नमेंट ने जो है यानी कि सीटेट के जितने स्टूडेंट थे जो पास कर गए हैं उनका भी, जो फेल कर गए हैं उनका भी कोई उसमें टेंशन नहीं है कि सिर्फ पास वाले का, सभी का जो है वो जल्द ही किया जाएगा। तो आखिर कब किया जाएगा और कैसे आप चेक कर सकते हैं, कहाँ पे जा कर के ऑप्शन दिया जाएगा, वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाली हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। सबसे पहले आपको जो है आ, क्या करना है, जो भी स्टूडेंट है, देखिए पहले जो है जितने स्टूडेंट पास किए हैं, ठीक है, जो सीटेट में पास किए हैं उन सभी स्टूडेंट का पहले जो है ओएमआर सीट जारी किया जाएगा। यानी कि पहले देखिए जो पेपर वन में पास किए हैं उनका नहीं, पहले पेपर टू वाले का स्टूडेंट जो पेपर टू में पास किए हैं सीटेट में इस बार जो एग्ज़ाम दिए थे उन सभी स्टूडेंट का इस बार जो है वो जारी किया जाएगा, ठीक है, ओएमआर सीट। सेकेंड चीज़ ये हो गई। फर्स्ट चीज़ ये हो गई कि जो पेपर वन वाले स्टूडेंट है उसके बाद उन सभी स्टूडेंट का दिया जाएगा, यानी कि पहले जो है जो पास स्टूडेंट है उनका दिया जाएगा, पेपर टू का पहले, फिर पेपर वन का, और उसके बाद जब इन दोनों का हो जाएगा तो फेल स्टूडेंट, ऐसा थोड़ी है कि फेल स्टूडेंट अपना ओएमआर सीट नहीं देख सकते हैं, सभी देख सकते हैं। बीपीएससी में भी Fail pass सभी का total A to Z student का ओएमआर सीट जारी किया गया है, ठीक है। वैसे ही सीटेट के स्टूडेंट के लिए भी किया जाएगा कि उसके बाद पहले पास के बाद फिर फेल स्टूडेंट जितने भी हैं उन सभी फेल स्टूडेंट का ओएमआर सीट जारी किया जाएगा, ठीक है। उससे फ़ायदा क्या होगा पहले ये जान लीजिए ओएमआर सीट से। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप लोग अपने जो आंसर को वो चैलेंज कर सकते हैं। जैसे कि लाइव आप पहले देख लीजिएगा कि मेरा ये ये क्वेश्चन था और मैंने ये आंसर टिक किया है, ठीक है। तो आप हो सकता है उसमें से आप पहले जो ऐड कर लीजिएगा कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, आपके एग्जैक्ट कितने नंबर बन रहे हैं।
अगर उतने नंबर बन रहे हैं और रिजल्ट में आपके उतने नंबर नहीं आए हैं, ठीक है, तो फिर आप अपने रिजल्ट को चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट का 82 नंबर बन रहा हो, ओ एम आर सीट में वो देखेंगे, लेकिन उनका रिजल्ट में 80 नंबर ही आया है। मिस्टेक, बहुत सारी मिस्टेक हो जाती है, गवर्नमेंट की तरफ से भी मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए गवर्नमेंट ये जो है आप लोगों के लिए कर रही है कि कहीं स्टूडेंट ही खुद चेक करके और खुद चैलेंज करे कि मेरा हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ, मेरा इतना नंबर है। ऐसे देखिए बहुत सारे स्टूडेंट एग्जाम देकर के आते हैं तो भूल जाते हैं कि मैंने कितना क्वेश्चन सॉल्व किया है, मेरा कितना नंबर आ रहा है, ठीक है, उतना उनको याद नहीं रहता है। लेकिन जब वो लाइव अपना ओ एम आर सीट देखेंगे तो फिर उनको अच्छे से याद आ जाएगा और उनको पता हो जाएगा कि भाई मैंने कितना क्वेश्चन सॉल्व किया है और कितना सही है, कितना गलत है। और बहुत सारे स्टूडेंट जो है फेक भी चैलेंज कर देते हैं कि नहीं मेरा तो 82 नंबर होना ही चाहिए, मैं तो पास हूँ, मैं तो पास हूँ, या मेरा तो 90 नंबर होना ही चाहिए, ठीक है। तो ओ एम आर सीट देखने के बाद आपके जितने भ्रम हैं कि मैं तो पास हूँ, मुझे गवर्नमेंट ने फेल कर दिया, वो सारे भ्रम आपके टूट जाएंगे, क्योंकि ओ एम आर सीट आप देख लीजिएगा अपना खुद का, आपका लाइव, तो उसमें से आप नंबर काउंट कर लीजिएगा कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, गवर्नमेंट ने आपको कितने नंबर दिए हैं, सही है या गलत है, है ना। ये भी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। ओ एम आर सीट जारी करने से यही चीज़ें क्लियर होती हैं, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे जब नीचे आइएगा, पहले तो आपको सीटेट के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, C TET dot N I C dot in, ठीक है। इस पर जब जैसे ही आइएगा तो नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे साफ साफ जो एक पब्लिक नोटिस मिलेगा, एक न्यूज एंड इवेंट इवेंट्स मिलेगा, एक इंट्रोडक्शंस मिलेगा, ठीक है। और नीचे आइएगा तो और भी ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएंगे, जैसे कि यहाँ देखिए कैंडिडेट एक्टिविटी भी यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कि सीटेट का रिजल्ट का लिंक यहीं दिया गया था, सबमिट की चैलेंज का ऑप्शन यहीं दिया गया था, डाउनलोड एडमिट कार्ड सीटेट के लिए यही ऑप्शन दिया गया था, लॉगिन सीटेट जुलाई अगस्त 2003 के लिए लॉगिन करने के लिए भी ऑप्शन, यानी कि सीटेट का सारा ऑप्शन यही दिया जा रहा है, ठीक है। ऊपर में भी है ऑप्शन, लेकिन सारे एक जगह ही सीटेट का दिया गया है, ठीक है। तो यहीं पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा कि ओ एम आर सीट, ठीक है, लॉगिन ओ एम आर सीट, ठीक है। तो जिस तरीके से आप लॉगिन करते हैं ना इस इसमें जा कर के, जैसे कि इस पर हम क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे जिस तरीके से आपको ऑप्शन मिलता है, देखिए एप्लीकेशन फॉर्म है, है ना, सीटेट जुलाई 2023 का एप्लीकेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पिन डालना है आई सो बिलो, ठीक है। यहाँ पे आपको डाल देना है जो कि नीचे आपके दिख रहे हैं, यही है सिक्योरिटी पिन आपका, ये यहाँ पे डाल के और लॉगिन साइन इन पे कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग पासवर्ड वगैरह भूल गए हैं, पासवर्ड वगैरह डालना होगा तो फॉरवर्ड पासवर्ड भी, फॉरवर्ड एप्लीकेशन, अगर एप्लीकेशन नंबर भी भूल गए हैं तो भी फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर पे कर दीजिएगा। और पासवर्ड भूल गए हैं तो पासवर्ड पे क्लिक करके अपना रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक कर लेते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या ऑप्शन आता है, कैसे आप कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन नंबर अगर आप भूल गए हैं तो देखिए यहाँ पे अपना नाम फॉरगॉट पे कर दीजिए एप्लीकेशन नंबर। तो यहाँ पे आपको कैंडिडेट अपना नाम डालना होगा, आपके फादर्स का नाम डालना होगा, मदर्स का नाम डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पिन ये जो है ये डाल देना है और गेट एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही डालिएगा तो आपका एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं लेना है। बहुत सारे स्टूडेंट भूल जाते हैं एप्लीकेशन नंबर भी, तो आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है, है ना। और, और एक चीज़ दिखा देते हैं, अगर आप लोग पासवर्ड भूल गए हैं, जैसे देखिए एक और ऑप्शन दिया, दिया गया है फॉरगॉट पासवर्ड। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा और नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा देखिए कि using security question and its answer you choosing during the filling, ठीक है। यानी कि ये सारे ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है, जो आपको सही लगेगा वो ऑप्शन सिलेक्ट करके आप अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। Using a verification code send text message पे आपके आपको एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा, जिससे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपने जब दिया होगा, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे होगे उस टाइम पे एक मोबाइल नंबर दिए होंगे, उसी पे एक टेक्स्ट मैसेज आएगा, उसके थ्रू आप पासवर्ड अपना चेंज कर सकते हैं या फिर पासवर्ड आप जान सकते हैं, या फिर यूजिंग अ रीसेट लिंक, ठीक है, send email your register email address, यानी कि आपके ईमेल एड्रेस भी आप दिए होंगे उस टाइम पे फॉर्म फिल करते टाइम, तो आपको जो है रीसेट लिंक का एक ऑप्शन आएगा, जैसे कि इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। इस पर मान लीजिए क्लिक कर लेते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक कर लेते हैं, जो ईमेल आईडी आपने दिया है उस पर एक लिंक चला जाएगा, ठीक है। जैसे कि एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डाल देना, डेट ऑफ बर्थ डाल लेना, यहाँ पे सिक्योरिटी कोड डाल के सबमिट कर देना है, तो आपके ईमेल आईडी पे एक जो है रीसेट करने का ऑप्शन चला जाएगा, जिससे कि आप अपना रिकवर कर सकते हैं। तो जल्दी ही एक दो दिनों में ही आपका जो है जल्दी से जो आपका ऑप्शन है ओ एम आर सीट है वो जल्दी से इसी पे इसी वेबसाइट पे आ जाएगा और अपना अपना ओ एम आर सीट आप लोग देख लीजिएगा कि आपका सही है या गलत है, कितना क्वेश्चन सॉल्व किए, कितने क्वेश्चन गलत था आपका, ठीक है। चलिए आज के बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि जैसे ही आ जाएगा आपका यहाँ पे लिंक मैं आप लोग को लाइव दिखा दूंगी, ठीक है। तो चलिए आज इतना ही, thank you.